तो सिफ राकेश भाई को और बंदूों को मिलने आई थी मेरे साथ गांधी संस्ता के श्री रामचंदर राही आए हैं डॉक्टर अन्नमले जी आए हैं और भी साथी लोग आए हैं हमें गांधी संस्ता से जुड़े हुए हैं गांधी नैशनल उसके म्यूजियम से और गांधी समारफ से और मेरे साथ तमिल नाडू की बहन आई हैं और मेरे अपने सचिवाय हैं नीरज भाई हमें तीन घंटे लगे दिल्ली से यहां पहुँचने में लेकिन ऐसी अद्भूत यात्रा जीवन की कभी नहीं भूलूंगे मैं और मीरट बच्पन से ही मीरट और हापुड तो एतिहासिक जगा रही है इजर से गुसरना जैसे कि मैं अपने पीछे के दिनों में चली गई जब गांधी का यूग था और जब मैं बहुत चोटी थी और जब अहिंसा की करंटी होती थी आज मैं आप लोगों को नमन करने आई हूँ कि अगर आज हम जिन्दा है जिन्दा है तो आप लोगों के कारण अगर किसान भाईयों का हित नहीं होता है तो हमारा देश का हित नहीं होगा मेरा हित नहीं होगा मैं किसी भी राजनीती दल के लिए नहीं आई हूँ हमारे साथ कोई पुलिश एस्कॉर्ट नहीं है कोई नहीं है हमारे साथ सिर्फ आप लोगों का प्यार है उसे अधिक मेरा है जो मैं आप लोगों के प्रती आज मुझे बौका मिला है कि मैं जिन्दगी भाइज जिनके कामस के कारण मैंने खाया है मेरे बच्चे बड़े हुए हैं, मेरे साथ लोग रहुए हैं मैं किसी को खिला सकती हूँ, मैं कुछ खा सकती हूँ आज आप लोगोंने बुलाया है आप लोग महमान है यहां दिल्ली के लेकिन मैं आपसे कहते हूँ कि आप लोग हमेशा ही हमी हाँ आपके महमान रहें, क्यों आप लोगों के दोआरा यूंखाते रहें मैं दिल्ली की 87 साल की वयो व्रिद्ध हिंदुस्तान की नागरिक हूँ और मैं राकेश भाई को और भी भाई लोगों आपको भी सबको मैं बहुत तो नाम करती हूँ और आप सबको मैं कहती हूँ जो भी है जो भी कुछ हो मैं राजनीती बिल्कुल नहीं समझती, मैं तो अनपढ़ हूँ और मुझे आप अपने गाउं का ही समझे मुझे दिल्ली की हूँ लेकिन समझे मैं आप लोगों की हूँ और मैं आप लोगों से कहती हूँ वयोवरिद्ध वस्ता में मैं सिर्फ प्रास्मा करने आई कि सत्य की जीत हो आप लोगों का जो अभाव है वो पूरा हो और जो भी देश में हो, मैं सच कहूँ आपके सामने इतना अनपढ़ ग्यक्ती कभी नहीं आया होगा मुझे गांधी जी की भी मैंने पोतियां नहीं पढ़ी है उनके साथ मेरी 14 साल की उमर तक अनुभव रहा है और मात्र शक्ती की भी बंदना करती हूँ जो बेहने यहां है कि महात्मा गांधी आज उस जगर नहीं होते हमारे राश्च्य पिता अगर उनकी सह घर्मनी कस्तूर्बा ने उनका साथ नहीं दिया होता इसे मैं आज सब बेहनों को भी प्रणाम करती हूँ बेहनों को, माताओं को, बच्चों को, सब को किसान हित में हमारे देश का हित है, मेरा हित है देश दिन, सारे जीवन में जो मैं आभार युक्त रही हूँ आज मैं उनी को जिन से मैंने लिया है उनको प्रणाम करने आई हूँ अगर आपका हित नहीं होता है तो हमारा हित नहीं होगा मैं कानून भी नहीं जानती हूँ मैं बिस एकदम से मैं अंधेरे में समझेती ही चला रही हूँ कि जो भी हो आपका भला हो भला हो आपके परिवारों का अच्छा हो और आप यहां सदा मेहमान बने अच्छी तरह से रहें खुश हो के मेहमान रहें ये एक बात और भी है कि हमने परियावरन को इतना दूशित क्या है मन को दूशित न करें मेरी इतनी विंती है भई वेनों से, कि हमारे जो बच्चे हैं, आज वो कलके नागरीक होंगे, राकिश भाय, मैं आपके दौरा, भाई साब आप लोगों के दौरा ये कहूंगी, जी मन की हिंसा को हटाईए, मन की हिंसा होती है, वातावरन को प्रदूशित करती है आप लोगों में इतनी सच्चाई है कि आपको हिंसा की भाषा की आवश्यक्ता ही नहीं है आपकी जो बज़र है जो आपके कारण है वो सब इतने उसमें इतना सत्य है कि सत्य सोयम ही बोलता है और मैं सोचती हूँ कि आप लोगों को मेरी तो प्राफ्मर होगी मैं आप लोगों की बहन हूँ माँ हूँ आप लोगों की मैं धर्टी की बेटी हूँ आप लोगों का दिल्ली में स्वागत है बहुत स्वागत है मैं आज जो देखके आई जैसे चंट है सब लोग बैठे हुए आज मेरा जीवन सफल हुआ, आप लोगों का सबका आतित्य पाक है, इतना प्रेम उसने पाक है, मैं बहुत खुश हूँ, बस मुझे लगता है कैसे मैं आप लोगों को कुछ खाना बना के न खिला हूँ, अन्न तो आपका ही होगा, लेकिन बनाने वाली मैं हूँगी, मेरी प मन करती हूँ, सत्य को, संदर्य को, कल्यान को, और धर्थी को, मा धर्थी के हम सब बच्चे हैं, हमारे बच्चे सुरक्षेत रहें, और अवश्य हर तिसान को एर कंडिशन गाड़ी मिले, क्यों न मिले? मातमा गाली! मातमा गाली! प्रद्धे नहीं जा सकी होने ने का मैं सब तयारी करूंगा और आकिस भाई भी हम मिल गए आप लोग मिल गए और सब ने कहा कि हम तयार हैं और हमारे सामने इतने बुझग भाई बैठे हैं राम चंदर डाही जी वो भी एक दम से तयार हो गए तो हम दो गाड़ियों में किस झाल